शून्य की खोज भारत में हुई है, लेकिन शून्य का खोज किसने किया ये एक विवाद का विषय रहा है। यदि आप ग्वालियर गए हो तो ग्वालियर में ग्वालियर किला से नीचे उतरते समय आपको एक मंदिर दिखेगा जिसमें, जिसे आजकल हम शून्य का मंदिर कहते हैं, जीरो टेम्पल। इस चतुर्भुज मंदिर में एक शिलालेख है जिसे हम रामा रॉक कहते हैं, राम पत्थर, जिसे आप 270 लिखा हुआ देखेंगे तो 876 ईस्वी में चतुर्भुज मंदिर का निर्माण राजा जयवर्धन द्वितीय ने किया और इस मंदिर में सामने वाले बगीचे से फूल तोड़कर राजा जयवर्धन पूजा करते थे। उस बगीचे की जो लंबाई थी वो एक दो सौ सत्तर हाथ लंबा और एक सौ सतासी हाथ चौड़ा था, जहाँ पर दो सौ सत्तर टू सेवन जीरो में जो जीरो का चिन्ह है वो इसी शिलालेख से लिया गया है, ऐसी मान्यता है। 200 बीसी में, 200 ईसा पूर्व में भारत में एक संस्कृत व्याकरण के जानकार थे जिनका नाम है आचार्य पिंगल। आचार्य पिंगल ने एक पुस्तक लिखी जिसका नाम है छंद शास्त्र। छंद शास्त्र में शून्य के बारे में सबसे पहला उल्लेख मिलता है। आचार्य पिंगल लिखते हैं कि गायत्रे षड़ संख्या मर्धे अपनीते द्वयंके अवशिष्ट श्रेयस्तेषु, कि गायत्री मीटर में, गायत्री छंद में के एक पद में छह अक्षर होते हैं, इन्हें आधा करके उसमें से एक घटाइए तो छः का आधा तीन, उसमें से एक घटाएंगे आपको दो प्राप्त होगा। पुनः उसे आधा करके एक घटाने पर आपको शून्य प्राप्त होगा, ऐसा 200 बीसी में आचार्य पिंगल ने लिखा। शून्य के ऊपर पे जितनी भी संक्रियाएं हैं कि zero, any number added to zero, किसी संख्या में शून्य को जोड़ने से या शून्य को घटाने से परिणाम में कोई अंतर नहीं आता। किसी भी संख्या को शून्य से गुना करने पे परिणाम शून्य होता है। इस तरह के नियमों का सबसे पहली बार प्रतिपादन ब्रह्मगुप्त ने अपनी पुस्तक ब्रह्म स्फुट सिद्धांत में किया। अब आपके मन में प्रश्न हो रहा होगा, जब पुराने समय में शून्य की खोज नहीं हुई थी उस समय लोग लिखते कैसे थे? पहले हमारे पास तीन तरह की संख्याएं लिखने की परंपरा थी, जिसमें से एक है भूत संख्या। भूत संख्या में शब्दों के द्वारा अंकों का संकेतन होता था। जैसे सूर्य एक है, चांद एक है, तो एक के लिए जब हमारे पास एक लिखने के लिए कोई न्यूमरल्स नहीं था, कोई अंक नहीं था और किसी को एक बताना हो तो वो ईश्वर, सूर्य, इस तरह की चीज़ों का प्रयोग करते थे। आकाश और आकाश के जितने भी पर्यायवाची हैं, ख, गगन, नभ, अंबर, इन सबसे शून्य को द्योत करते थे।